ओम श्री गुरुवे नमः। आदेश आदेश, गुरु गोरखनाथ जी को आदेश। प्रिय श्रोताओं, नाथ पंथ में महान कहे जाने वाले महायोगी मच्छिंद्र नाथ जी के जन्म की कथा आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। कृपया कथा को अंत तक सुने। तो चलिए कथा सुनाता हूँ। कथा इस प्रकार है। एक समय भगवान शिव जी और माता पार्वती कैलाश पर्वत पर विराजमान थे। तभी माता ने कहा, प्रभु आप निरंतर किस मंत्र का जाप करते रहते हैं? ऐसा कौन सा मंत्र है? कृपया मुझे इस मंत्र के बारे में बताने की कृपा करें। इतना सुनकर शिवजी महाराज जी मुस्कुराकर बोले, हे देवी, इस मंत्र को सुनाने के लिए एकांत का होना परम आवश्यक है। उठो, अब चलकर एकांत स्थान ढूंढते हैं। ऐसा कहकर दोनों प्राणी खड़े हुए और घूमते घूमते समुद्र तट पर जा पहुंचे, जहां किसी भी मनुष्य का कोसों तक कोई वास नहीं था। इसलिए उन्हें वही स्थान पसंद आया। दोनों प्राणी वहां पर आसन बिछाकर विराजमान हो गए। तब शिवजी ने महामाया पार्वती को ब्रह्म ज्ञान का उपदेश सुनाना प्रारंभ किया। परंतु जिस मछली ने ब्रह्म वीर्य निगलकर गर्भ धारण किया, वह मछली पास ही पानी में थी। मछली माता के गर्भ से उन मंत्रों को सुनकर जीव ब्रह्मरूप हो गया। कथा समापन के बाद महादेव ने पार्वती जी से पूछा, कुछ कथा का सार समझा कि नहीं? उस समय गर्भ के भीतर से श्री मच्छिंद्र नाथ जी बोले, सब कुछ ब्रह्म स्वरूप है। दूसरी आवाज सुनकर शिवजी ने उस ओर ध्यान लगाकर देखा और तब जाना कि मछली के गर्भ में कभी नारायण जन्म लेने वाले हैं। ऐसा समझ शिवजी बोले, तुम्हें मेरे उपदेश से महान ज्ञान लाभ हुआ है, लेकिन पूर्ण उपदेश का लाभ दत्तात्रेय जी के दर्शनों के द्वारा होगा। तुम समर्थ होने पर बद्रिका आश्रम आ जाना, वहीं तुम्हारी मनोकामना पूर्ण होगी। इतना कहकर शिवजी पार्वती को साथ लेकर कैलाश पर्वत की ओर चल गए और मच्छिंद्रनाथ मछली मां के पेट में शिवजी द्वारा दिए गए मंत्रों को जपते रहे। दिन पूरे होने पर मछली समुद्र के बाहर आकर अंडा देकर वापस समुद्र में चली गई। कुछ समय उपरांत एक बगुला मछली पकड़ने समुद्र तट पर आया और वहां अंडा पड़ा देखकर अपनी तेज चोंच से अंडा फोड़ने लगा। अंडे के भीतर से रोने की आवाज आने लगी। बगुला भाग गया। कुछ देर बाद एक मछली पकड़ने वाला मछुआरा, जिसका नाम कामिक था, वो वहां आया और सूर्य के समान तेज मुख वाला रोता हुआ बालक देखकर उसका दिल भर आया। वह सोचने लगा, ये प्रभु का प्रसाद है, ये तो भगवान ने मुझे संतान दे दी है। इतने में ही आकाशवाणी हुई, हे कामिक, ये बालक यहां तो तड़प तड़प कर मर जाएगा। ये कभी नारायण का अवतार है, इसे अपने घर ले जाकर पुत्र समान इसका पालन पोषण करो।
और इसका नामकरण मच्छिंद्रनाथ रखना। तेरे सब पाप नष्ट होकर सारा कुल तर जाएगा और पृथ्वी पर तेरा नाम अमर हो जाएगा। आकाशवाणी सुनकर कामिक बालक को अपने घर ले जाकर अपनी पत्नी से बोला, ये बालक भगवान ने हमें दिया है। पत्नी ने बालक को गोद में लेकर दूध पिलाया। तब कामिक ने सारी घटना बयान कर दी। तब कामिक की पत्नी सारदत्ता ने खुश होकर बालक को नहला धुलाकर कपड़े पहनाकर झूला झुलाया। एका एक अपूर्व सुंदर बालक के मिलने से पति पत्नी दोनों को ही आनंद हुआ। धीरे धीरे बालक मच्छिंद्र पांच साल का हो गया। तब उसका पिता कामिक उसे एक दिन अपने साथ मछली पकड़ने के लिए समुद्र तट पर ले गया। मछलियां पकड़कर उसने उन्हें अपने बेटे के पास रख दिया। अपने पिता का यह कार्य देखकर बालक ने सोचा, मेरे मातृवंश का हनन करने वाला कसाईयों जैसा कार्य मेरे पिता करें, ये मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूं? मुझे अपने पिता को समझाकर ये उद्योग बंद करवाना चाहिए। ऐसा विचार कर बालक मच्छिंद्र ने एक एक मछली पानी में डालकर सारा कटोरा खाली कर दिया। कामिक जब दोबारा पकड़ी हुई मछलियां लेकर मच्छिंद्र के पास आया और उसने कटोरे को खाली देखा तो अपने बेटे की करतूत समझ गया। कामिक मच्छिंद्र को धमकाकर बोला, मैं तो कितनी मेहनत से मछलियां पकड़कर लाता हूं और तू उन्हें पानी में बहा देता है। अब खाएगा क्या खाक? भीख मांगनी पड़ेगी भीख। अब मछलियां पानी में मत छोड़ना। इतना कहकर वे तीसरी बार मछलियां पकड़ने के लिए पानी में चला गया। मछलियों के कारण पिता से पड़ी डांट से मच्छिंद्र को काफी दुख हुआ। उसने सोचा, मेरा ये अधर्मी पिता मानने वाला ही नहीं है, इसीलिए अब जब भी खाना खाऊंगा भीख मांगकर ही खाऊंगा। पिता को मछलियां पकड़ने में मगन देख उसकी नजर से बचकर वह बद्रिका आश्रम के रास्ते चल दिया। मच्छिंद्र काफी दिनों बाद घूमता फिरता बद्रिका आश्रम जा पहुंचा। वहां पहुंचकर उसने बारह साल तक कठिन तपस्या की। उस तपस्या के कारण मच्छिंद्र नाथ जी के शरीर का सिर्फ हड्डियों का ढांचा रह गया। उसके शरीर में हड्डियां ही हड्डियां दिखाई देती थी। इधर भगवान दत्तात्रेय शिवालय पधारे और शिवजी की उपासना कर महादेव का मन मोह लिया। तब शिवजी ने भुजा भेंट कर आलिंगन किया और अपने पास बिठाकर एक दूसरे का कुशल समाचार पूछा। फिर दोनों बद्रिका आश्रम की रमणीकता देखने चल पड़े और धर्म चर्चा करते हुए उसी वन के निकट जा पहुंचे जहां मच्छिंद्रनाथ तप कर रहे थे। देखिए, जब भाग्य चमकने लगता है तो इसी प्रकार कोई ना कोई बहाने से भगवान जी के दर्शन हो जाते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको आगे की कथा बताऊं, रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं। अगर सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेंगे तो मैं सनातन धर्म का प्रचार प्रसार कैसे कर सकूंगा? तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं। चलिए चलते हैं आगे।
इसी कारण से शिवजी की दत्तात्रेय जी को साथ लेकर वन विहार की इच्छा हुई। दोनों को ही बद्रिका आश्रम की वन शोभा देकर अपार आनंद हुआ। इसी प्रकार भगवान शिव और दत्तात्रेय जी वन विहार करते हुए भागीरथी के तट पर घूम रहे थे। तभी एकाएक दोनों की दृष्टि तप करते हुए मच्छिंद्रनाथ पर पड़ी। कलयुग में इस प्रकार की कठिन तपस्या देखकर दत्तात्रेय जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। उनका इस प्रकार का कौतूहल देखकर शिवजी ने उन्हें मच्छिंद्रनाथ के पास पूछताछ के लिए भेजा। दत्तात्रेय जी मच्छिंद्रनाथ के पास गए और पूछा, पुत्र, तुम यहाँ किस उद्देश्य से तपस्या कर रहे हो? इस पर मच्छिंद्रनाथ ने अपने दोनों नेत्र खोलकर हाथ जोड़कर प्रणाम किया और बोले, प्रभु, मुझे यहाँ तप करते बारह वर्ष बीत गए और मुझे यहाँ एकांत में कोई मनुष्य नजर नहीं आया। आज अचानक ही आप क्यों पूछ रहे हैं? पहले आप ही बताएं कि आप कौन हैं। मैं समझता हूं जब आपके दर्शन हुए हैं तो मेरी मनोकामना पूर्ण होने का वक्त आ पहुंचा है। इतना सुनकर दत्तात्रेय जी मुस्कुराए। मैं अत्रि ऋषि का पुत्र हूं और सब मुझे दत्तात्रेय कहकर बुलाते हैं। अब बेटा तुम्हारी जो इच्छा हो सुख से कहो। ये सुनकर मच्छिंद्रनाथ रोम रोम प्रफुल्लित हो गए। उन्होंने सोचा, आज मेरी तपस्या फलीभूत हो गई। इस प्रकार प्रसन्नचित्त हो अपना मस्तक उनके चरणों पर झुका दिया और अपने नैनों से प्रेम आंसू बहाकर दत्तात्रेय जी के चरणों को धो डाला। तो दोस्तों, ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इस कथा को यहीं पे रोक रहा हूँ। अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे तो आगे की कथा बताऊंगा। इसके साथ साथ जिसने भी अगर शाबर मंत्र विद्या सीखनी है, किसी प्रकार का कोई भी आ, साधना सीखनी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। जय गुरु गोरखनाथ जी।